नमस्कार दोस्तों, lead India Law एसोसिएट्स के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा divorce के बारे में। आजकल हम देख रहे हैं कि रिश्तों में बहुत जल्दी दरार आ जाते हैं या बहुत जल्दी आप कहीं ना कहीं यह सोचने लगते हैं कि पता नहीं यह रिश्ता चल पाएगा या नहीं चल पाएगा, क्योंकि सभी लोग अपनी जो निजी इच्छाएं हैं उनको महत्व देते हैं और समूह के तौर पे अगर थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना भी हो तो उसमें कहीं ना कहीं एक हिचक बनी रहती है। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि आपके शादीशुदा जीवन में कई लोग इंटरफेयर करने वाले होते हैं, जिनकी वजह से भी आपके रिश्ते चल नहीं पाते हैं। लेकिन महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि यदि आप इस वक्त सोच रहे हैं कि आपको divorce ले लेना चाहिए या divorce लेने के लिए आप एक कदम बढ़ा चुके हैं, तो आप इस वीडियो को अगर आखिरी तक देखेंगे तो मैं आपको 10 ऐसे लीगल पॉइंट बताऊंगा, 10 ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जिसको आपको ज़रूर सोचना चाहिए यदि आप divorce लेने के बारे में सोच रहे हैं तो। ये 10 पॉइंट आपको हेल्प करेंगे divorce के बारे में कोई भी ठोस कदम उठाने से पहले। यदि आप महिला हैं तो भी, यदि आप पुरुष हैं तो भी, दोनों के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है और दसों पॉइंट को देखना उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने एक या दो पॉइंट देखा, अधूरी जानकारी कभी भी सही जानकारी नहीं होती और वो कभी भी आपका ठीक तरीके से भला नहीं कर सकते। इसलिए सभी पॉइंट्स को ज़रूर देखें और नहीं देखने का विचार हो तो वीडियो यहीं पर बंद कर दें। तो दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट है, यदि आप divorce के बारे में सोच रहे हैं तो मैं आपको सबसे पहला पॉइंट है बी श्योर। क्या आप श्योर हैं कि आपके पास अब केवल एक ही रास्ता बचा है, वो है divorce, वो है तलाक लेना। क्या इसके अलावा आपने कोशिश करने के तमाम विकल्पों को तलाश लिया है? क्या आपने अपने अंदर भी परिवर्तन लाकर देख लिया है? क्या आपने अपनी पत्नी को या पति को जितना समझाना चाहिए उतना आपने समझा लिया है? या आपने अपने सभी प्रयास कर लिए हैं? जब अगर आपने सभी प्रयास कर लिए हों उसके बाद ही आप divorce के बारे में सोचें, क्योंकि divorce एक ऐसा विषय है कि जब एक बार आप इनिशिएट करोगे तो फिर आप बीच में रुकते हो तो रिश्तों में गांठ पड़ते जाता है और लीगली भी आपको कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जिनका जिक्र मैं आगे करूंगा। तो दूसरा जो पॉइंट है वो है गेट लीगल नॉलेज।
आप अगर divorce लेना चाहते हैं तो आपको सभी तरह के लीगल नॉलेज इकट्ठे करने चाहिए और लीगल नॉलेज इकट्ठा करने के लिए कई बार ऐसा होता है कि लोग आधे अधूरे जानकारी के लिए, जैसे आपने divorce तय कर लिया लेकिन आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलते हैं जो आपको अधूरी जानकारी देता है, या वो बोलता है कि दो महीने में आपको divorce हो जाएगा, या कोई बोलता है कि दो साल या पाँच साल भी लग जाएगा, आपको एक्यूरेट कोई ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती है। तो आपको बहुत ज़रूरी है कि पहले legal advice लें और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करें जो divorce से संबंधित होते हैं। जो तीसरा पॉइंट है वो यह है कि आपको नो योर राइट्स, आपको सबसे पहले अपने राइट्स को जानने चाहिए। अगर आप divorce के लिए सोच रहे हैं, आप फीमेल हैं, तो आपके पास कौन-कौन से राइट्स हैं। आप अगर जब तलाक के लिए जाओगे तो कानूनी रूप से आपको कौन-कौन से अधिकार मिले हुए हैं, और ठीक उसी प्रकार से यदि आप पुरुष हैं तो आपको कौन-कौन से अधिकार मिले हुए हैं। इन सब के बारे में आपको पूरी जानकारी इकट्ठी कर लेनी चाहिए। उसके बाद ही आपको divorce के बारे में कुछ भी इनिशिएट करना चाहिए। जो चौथा पॉइंट है वो पॉइंट है माइंड योर प्राइवेसी, मतलब आप अपने प्राइवेसी का ध्यान रखें। कई बार ऐसा होता है कि जब आप परेशान होते हैं और किसी से क्षुब्ध होते हैं तो आप उससे जुड़ी हुई बहुत सारे इन्फॉर्मेशन दूसरों को शेयर करते हैं, और कई बार तो आप ऐसे भी शेयर कर लेते हैं कि जो अपोजिट पार्टी होती है वो आपके खिलाफ एक हथियार के तौर पर भी इस्तेमाल करती है। तो जब कभी भी आप divorce के लिए प्लान कर रहे हैं तो आप अपने इन्फॉर्मेशन से जुड़ी हुई जो भी प्राइवेसी है उसको आप बिल्कुल प्राइवेट रखें और निश्चित कर लें कि आपको कौन सा इन्फॉर्मेशन शेयर करना है, कौन सा इन्फॉर्मेशन नहीं शेयर करना है और किस फोरम पे शेयर करना है। और यह राय आपको एक लीगल एक्सपर्ट ही दे सकते हैं जो divorce के केसेस को हैंडल करते हैं, जिससे आपके केस को लड़ने में और जीतने में काफ़ी मदद मिलेगी। जो पांचवा पॉइंट है दोस्तों, वो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यदि कोई भी, मान लीजिए मैंने आपको सबसे पहले पॉइंट में बताया था बी श्योर, आप एक बार श्योर हो जाओ कि आपको divorce लेना है। आपने divorce लेने के लिए जब आप श्योर हो चुके हैं, आपने लीगल इन्फॉर्मेशंस भी इकट्ठे कर लिए हैं, आपको अपने राइट्स के बारे में पता चल गया है, तो फिफ्थ स्टेप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके साथ किसी भी तरह का एब्यूज़ हो रहा है, अगर आपके साथ किसी भी तरह का एब्यूज़ हो रहा है, immediately report it to the police. आपको तुरंत पुलिस को रिपोर्ट करना चाहिए अपने साथ होने वाले किसी भी एब्यूज़ को या किसी भी ऐसे, ऐसी घटना को जो कि आपके साथ घटित हुई है, जो कि एक अपराध हो सकता है, आपके साथ मार पिटाई हुई है या आपके साथ गाली गलौज हुआ है या आपके साथ कुछ भी ऐसा बुरा हुआ है, तो उस समय आप बिल्कुल ना हिचके पुलिस को रिपोर्ट करने से, क्योंकि यह आपके divorce लेने के प्रोसेस में आपको काफ़ी मदद कर सकता है।
जो दोस्तों छठा पॉइंट है वो यह भी है कि आप जब आप divorce के लिए सोचते हैं तो आपको यह सोचना है कि आप अपने फाइनेंस को कैसे संभालेंगे। देखिए, आपने divorce के लिए सोच लिया, अगर आप फीमेल हैं तो आपको यह तय करना होगा कि चूंकि आप दोनों इकट्ठे पहले एक घर में रह रहे थे, अब हो सकता है कि आप इकट्ठे एक साथ ना रहो, तो आप अपने फाइनेंस को कैसे हैंडल करोगे, क्योंकि divorce लेने में पैसे की भी ज़रूरत पड़ती है और आपको उसके बारे में निश्चित रूप से सोच लेना चाहिए। अगर आपके साथ बच्चे हैं तो इमीडिएटली आपको मेंटेनेंस नहीं मिल सकता, तो उस time पीरियड के बीच में आप किस प्रकार से अपने जीवन को चलाएंगे। और यदि आप पुरुष हैं तो आपको भी ये सोच लेना चाहिए कि हो सकता है कि आप ऐसे मानसिक तनाव से गुजरें कि आप ठीक तरीके से काम ना कर पाएँ, या फिर इसमें जो पैसे खर्च होंगे उसके लिए आपकी तैयारी ठीक है या नहीं ठीक है, यह सब कुछ तय करने के बाद ही divorce के लिए आपको आगे बढ़ना चाहिए। जो सेवेंथ पॉइंट है वो बहुत ज़रूरी पॉइंट है दोस्तों, थिंक बिफोर योर एक्शन। कई बार ऐसे लोग, ऐसे कपल जो divorce के लिए जाते हैं, वो या तो अपने ताव में होते हैं या ऐसे गहरे इमोशंस में होते हैं कि उन्हें पता ही नहीं होता है कि वो क्या कर रहे हैं और सोचते नहीं है करने से पहले। कई बार ऐसा होता है कि आप कुछ भी, जब आपने ये तय किया है, आपको ये लग गया है कि अब आपके पास divorce के अलावा कोई रास्ता नहीं है, तो आपको यह तय करने की ज़रूरत है कि आप कोई भी जो एक्शन लेंगे वो सोच समझ कर लेंगे। आपको किसी अधूरी जानकारी के आधार पे या किसी ऐसी जानकारी के आधार पे divorce के मामले में आपको तुरंत कोई ऐसा एक्शन नहीं लेना है जो आपके खिलाफ चला जाए। अगर आपने कोई लीगल एक्सपर्ट हायर किया हुआ है, कोई एडवोकेट हायर किया है, तो उनसे सलाह मशवरा करके ही आप कोई भी एक्शन लें, तभी यह आपके लिए लाभदायक हो सकता है। इसके बाद मैं आपको अभी तक तो बता चुका हूँ, जो एट्थ पॉइंट है वो भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। आपको एक चीज़ और कंसीडर करना चाहिए। जब आपने इतना सब कुछ देख लिया, जब मैंने आपको फाइनेंस के बारे में बता दिया, सब कुछ बता दिया, आपने लीगल एक्सपर्ट से एडवाइस भी ले लिया, लेकिन फिर भी अगर आपके दिमाग में कुछ चल रहा है फिफ्टी फिफ्टी जैसा, या आपके दिमाग में थोड़ा भी आपके अपनी वाइफ के लिए प्यार बचा हुआ है और या आपके अपने पति के लिए थोड़ा भी प्यार बचा हुआ है, तो उसको जाहिर करने से बिल्कुल भी ना हेजिटेट करें। क्योंकि हो सकता है कि अगर एक बार आप अपने प्यार को अपने पति या पत्नी के सामने जाहिर कर दें तो जो रिश्ता टूट जाता, बिखर जाता और उसका कोई अस्तित्व ही नहीं बचता, वो फिर से एक साथ आ जाए, फिर से उसमें एक जीवन मिल जाए और फिर से आप दोनों इकट्ठे हंसी खुशी रहने लगें। तो अगर थोड़ा भी स्कोप दिख रहा है तो आप बिल्कुल हेजिटेट ना करें और अपने पार्टनर से ज़रूर बात करें, आपको बहुत लाभ मिल सकता है। जो दोस्तों नाइन्थ पॉइंट है वो यह है कि आपको मैरिज काउंसलिंग के ऊपर भी ध्यान देना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि जब दो लोग आपस में लड़ झगड़ रहे होते हैं तो दोनों अपने पॉइंट को प्रूव कर रहे होते हैं, लार्जर पिक्चर को नहीं देखते। दोनों अपने आप को सही साबित करने के लिए अपने पॉइंट्स दे रहे होते हैं और सामने वाले के पॉइंट्स को बिल्कुल नहीं ले रहे होते हैं। तो दोस्तों जब मैरिज काउंसलर के पास जाते हैं तो मैरिज काउंसलर दोनों के पॉइंट्स को लेता है और दोनों के पॉइंट्स को लेने के बाद से दोनों को समझाता है कि आप अपनी पत्नी के बारे में तो ऐसा सोच रहे हैं, जबकि आपकी पत्नी तो आपके बारे में इस तरह की, इस तरह का ख्याल रखती हैं। ये वाइस वर्सा दोनों तरफ से दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर के वो कोशिश करते हैं कि मीडिएट कर सकें, और अगर कोई भी गुंजाइश बची हो इस रिश्ते को बचाने की, तो कई बार ऐसा होता है कि मैरिज काउंसलिंग से भी रिश्ते बच जाते हैं। और लास्ट पॉइंट है दोस्तों, हायर एडवोकेट। अगर आपने सारे ही विकल्पों को आजमा लिया है और सारे विकल्प को आजमाने के बाद से आपके पास कोई रास्ता नहीं बचा है, तो आप लीला से संपर्क करें या आप एडवोकेट हायर करें, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे और कोशिश करेंगे कि आप जिस मेंटल ट्रॉमा से गुजर रहे हैं या फिर आपके जीवन में जो ये तूफान मचा हुआ है, हम किस प्रकार से इसको एक अंजाम तक लेकर जा सकें और फिर आपके जीवन को एक किनारे ले जा कर के नई शुरुआत कर सकें। तो दोस्तों कोशिश करेंगे कि अगर आपके जीवन में कुछ ऐसा हुआ है तो लीगली आपको पूरी तरह से मदद कर सकेंगे। इस वीडियो को बनाने का मकसद यह था कि हम यह कोशिश करें कि क्या पता हो सकता है कि इस वीडियो को देख करके एक रिश्ता जो टूट रहा हो वो बच जाए या फिर आप सही तरीके से divorce का डिसीजन ले सकें। अगर आपको लीगल हेल्प की ज़रूरत हो तो हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करें, निश्चित रूप से हम आपकी सहायता करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।